Hello everyone, welcome again to my channel. I hope you all must be doing very good in your life. आज की जो हमारी ये वीडियो का टॉपिक रहने वाला है, इसके ऊपर हमने ऑलरेडी एक वीडियो अभी दो तीन दिन पहले ही बनाई है, जिसके अंदर हमने बात करी कि आपका जो चालान होता है, अगर वो आप जो अमाउंट उसको कम करवाना चाहते हैं तो आपको क्या क्या करना रहता है कि आपका फाइव थाउजेंड का चालान, ट्वेंटी थाउजेंड का जो चालान होता है, उसके लिए आपको सिर्फ फोर हंड्रेड में कैसे आपको उसको ख़त्म कर देना है। तो वो वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो सबसे पहले जाइए उस वीडियो को देख लीजिए, ताकि आपको पता चले कि अगर आप बड़े से बड़ा आपका चालान हो गया तो उसको कैसे कम करवाना है। ठीक है, तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप अपना चालान भरेंगे ही नहीं तो आपके साथ क्या हो सकता है, क्या कॉन्सिक्वेंसेज आपको फेस करनी पड़ सकती हैं अगर आप नहीं भरेंगे। ये बहुत से लोगों ने मेरे से क्वेश्चन पूछा था कि हमारे घर पे e-challan आ चुका है, जिसके अंदर हमारी फोटोग्राफ है कि हमने कुछ ओवर स्पीडिंग करी या फिर हेलमेट नहीं पहना है या फिर सीट बेल्ट नहीं पहनी है, तो उस केस के अंदर अगर हम वो चालान नहीं भरेंगे तो हमारे साथ क्या हो सकता है और क्या नहीं हो सकता है, तो वो बहुत से लोगों ने मेरे से पूछा है। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आपका अगर वो जो e-challan आपके घर पे रिसीव हुआ है, अगर वो आपने नहीं भरा तो आपके साथ क्या-क्या हो सकता है। तो सबसे पहले तो जब भी आपका वो e-challan आता है तो आपको 60 डेज़ का टाइम दिया जाता है, आपको 60 डेज़ के अंदर अंदर वो चालान भर देना होता है। ठीक है, अगर आप वो 60 डेज़ के अंदर चालान आपका जो e-challan आपके घर पे आया है, अगर वो आप 60 डेज़ के अंदर अंदर नहीं पे करेंगे, ठीक है, और उसके बाद वो 60 डेज़ के बाद वो चालान चला जाता है आपका वर्चुअल कोर्ट के अंदर। वर्चुअल कोर्ट क्या होता है? और वर्चुअल कोर्ट एक कोर्ट होता है जो कि आपको ऑनलाइन ही सब कुछ करना रहता है, उसमें आपको फिजिकली कोर्ट के अंदर जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप उसके बारे में भी जानना चाहते हैं वर्चुअल कोर्ट क्या होता है क्या नहीं होता है, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि जो हमने लास्ट वीडियो बनाई है उसके अंदर ये सारे के सारे कंसेप्ट मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिए हैं, तो अगर आप उनको जानना चाहते हैं तो आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं। ऊपर आई बटन में उसका लिंक मैं दे दूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक डाल दूंगा, तो आप वो वीडियो ज़रूर से देख लें। उसके बाद फिर क्या होता है, हम हमारी आगे केस पे बढ़ते हैं। अगर आप 60 डेज़ के अंदर वो वर्चुअल कोर्ट के अंदर भी चालान नहीं भरेंगे तो क्या होगा, आपका जो चालान है वो चला जाएगा फिजिकल कोर्ट के अंदर। और यहाँ पे चालान की एक हम बात कर लेते हैं, अगर ओवर स्पीडिंग का चालान है जस्ट फॉर एग्जांपल जो कि दो हज़ार रुपये का होता है, अगर आपने वो 60 डेज के अंदर भर दिया तो आपको दो हज़ार रुपये देने पड़ेंगे। बट उसके बाद अगर वो वर्चुअल कोर्ट के अंदर चला जाता है तो भी गवर्नमेंट आपसे क्या एज्यूम कर रही है कि चलो ये बंदे ने अभी 60 डेज के अंदर तो पैसे नहीं भरे हैं तो इसको कुछ कंसेशन दे दी जाती है, तो वर्चुअल कोर्ट के अंदर जो आपकी अमाउंट है 2000 की, वो आपकी कम हो जाती है, 50% कम हो जाती है। 2000 के आपको चार सौ रुपये भी पे करने पड़ सकते हैं, 500 भी, वो डिपेंड करता है आपने कौन सा उस टाइम पे आ, रूल तोड़ा है और आपका क्या चालान आया है। तो वर्चुअल कोर्ट के अंदर कभी भी आपको फुल पेमेंट करने की आ, नौबत नहीं आती है। हमेशा जो वर्चुअल कोर्ट के अंदर आपको अमाउंट पे करनी आती है वो कंपैरेटिवली 50% या उससे भी कम होती है। तो गवर्नमेंट आपको एक सामने से बोल रही है कि ठीक है आपने 2000 नहीं भर पाए हैं, बट अभी भी आपके पास 60 डेज़ का टाइम है, इस 60 डेज़ के अंदर आपको आपके चालान का 50% जो भी आपके उस टाइम पे अमाउंट दिखा रही होगी आपको, जैसे आप चालान नंबर डालेंगे, अपनी व्हीकल की डिटेल डालेंगे, तो आपका वो चालान वर्चुअल कोर्ट में दिखाई देने लग जाएगा।
तो वो उतना आपको अमाउंट पे कर देना है। बट अगर आप वो भी पे नहीं करेंगे तो फिर क्या कॉन्सिक्वेंसेस, वो चालान चला जाएगा आपका फिजिकल कोर्ट के अंदर, उसके अंदर कोर्ट आपको समन भेज सकती है, नोटिस भेज सकती है, फिर आपको उस डेट पे उस फिजिकली उस कोर्ट में जाके प्रेजेंट रहना पड़ेगा और अपना चालान भरना पड़ेगा। और अगर जैसे कि जस्ट फॉर एग्जांपल आपका कोई चालान है ड्रंक एंड ड्राइव का या फिर ओवर स्पीडिंग का चालान है, जैसे कि आपके वर्चुअल कोर्ट में वो जो पैसे थे आपके वो चालान की अमाउंट थी वो कम हो गई, तो जैसे ये आपका जो केस है ये फिजिकल कोर्ट में जाएगा तो वापस से वहाँ पे जज के ऊपर डिपेंड करता है, कोर्ट के ऊपर डिपेंड करता है कि जो आपके चालान की अमाउंट है वो वापस से आपको टू थाउजेंड ही पे करनी ना पड़ जाए। और अगर आप जज को थोड़ा सा कन्विंस कर देंगे अपने वैलिड रीज़न कुछ भी देके, तो ऐसा भी हो सकता है कि जो आपके वर्चुअल कोर्ट में आपकी अमाउंट आ रही थी जस्ट फॉर एग्जांपल टू थाउजेंड के चालान आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ वहाँ पे देखने को मिल रहा था, तो यहाँ पे उससे भी कम जज आपको बोले कि फाइव हंड्रेड रुपीज़ भी नहीं, आप टू हंड्रेड भर दीजिए। ये डिपेंड करता है अगर आप अपने पॉइंट रख के जज के सामने आप उसको कन्विंस कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं, ठीक है। और वर्चुअल कोर्ट में भी जब आप अपना चालान पे कर रहे होते हैं सिक्सटी डेज का जो टाइम है, बट उससे पहले ही आपको नीचे एक ऑप्शन भी आ जाता है कि मेरे को ये जो केस है मेरा फिजिकली जाके इसको मेरे को कोर्ट में लड़ना है, तो आपको साठ दिन का भी वहाँ पे वेट नहीं करना पड़ेगा, वो आपका जो चालान है वो ट्रांसफर हो जाएगा, तुरंत ही आपका फिजिकल कोर्ट में चला जाएगा, ठीक है। तो और फिजिकल कोर्ट में आपके पास आके ये ऑप्शन आ जाता है कि आपको उसको भरना है। और अगर आपके पास वैलिड पॉइंट्स हैं, अगर आप चाहते हैं कि मेरा जो चालान कट हुआ है ये बहुत ही गलत तरीके से कट हुआ है, ये मेरा कट होना ही नहीं चाहिए था, और आपके पास वैलिड सारे के सारे रीज़न है जज को एक्सप्लेन करने के लिए, तो वहाँ पे आपका जो चालान है वो पूरी तरह से कैंसिल भी हो सकता है कि आपको एक भी रुपया नहीं भरना है और जज आपको ऐसा ऑर्डर पास कर देंगे कि जो ये चालान काटा गया है पुलिस, ट्रैफिक पुलिस के द्वारा, ये बायस बेसिस पे काटा गया है या फिर गलती से काटा गया है जो कि नहीं काटना चाहिए था। तो ये आपके पास एक ऑप्शन होता है फिजिकल कोर्ट में जाके जब आप अपना केस लड़ते हैं तब आपको ये ऑप्शन मिल जाता है। बट अगर आपने जानबूझ के अपना चालान नहीं भरा है वहां पे, तो कोर्ट आपको फुल अमाउंट भी पे करने को बोल सकती है। वहां पे अगर जज अपनी प्रोसीडिंग जो सुनाएंगे वो आपको बोल सकते हैं कि टू थाउजेंड आपको फुल फ्लेज अमाउंट पे करनी है और ऊपर से आपने इतना डिले किया चालान भरने में तो आपके ऊपर पाँच हज़ार का जो एक फ़ाइन है वो भी कोर्ट आपके ऊपर लगा सकती है, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगर आपने जानबूझ के उसको अभी तक नहीं भरा था, आप चाह रहे थे कि वो डिले होता रहे होता रहे और कोर्ट में चला जाए, तो आपको पाँच हज़ार रुपये एडिशनल आपकी जो जितनी आपकी अमाउंट आई है चालान की उसके ऊपर से पाँच हज़ार और ज़्यादा भरने पड़ सकते हैं। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि अगर आप अपने जो चालान है वो टाइमली नहीं भरेंगे तो ये ये कॉन्सिक्वेंसेज आपको फेस करनी पड़ सकती हैं। और एक और लास्ट में जो एक पॉइंट है उसको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। अगर ऐसी बात है कि आपकी गाड़ी कोई और ले गया था, उसके बाद वो आपकी गाड़ी को गलत तरीके से ड्राइव कर रहा था, तो आपके पास वो चालान आया है क्योंकि आप वो व्हीकल ओन करते हैं, तो उस केस में भी वो 60 डेज का जो टाइम पीरियड आपको स्टार्टिंग का मिलता है जब आपके पास चालान रिसीव होता है घर पे, तो उसके अंदर आपको इंटीमेट करना पड़ेगा जो अथॉरिटीज़ हैं उनको कि ये मैं, मेरा व्हीकल कोई और लेके गया था तो ये उसका चालान बनता है तो ये उसको भेजा जाए। आप अगर ये नहीं करेंगे तो चालान आपके सिर पे ही भरने को आएगा और आपको ही भरना पड़ेगा अल्टीमेटली। तो ये आपको हमेशा ध्यान में रखना है कि अगर आपकी गाड़ी कोई और लेके गया था उस टाइम पे और उसने जस्ट फॉर एग्जांपल की सीट बेल्ट नहीं पहनी है या फिर ओवर स्पीडिंग करी है, हेलमेट नहीं पहना है, कुछ भी ऐसा जो किया है और आप वो चालान नहीं भरना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको बताना पड़ेगा अथॉरिटीज़ को कि आप ये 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 स्पेसिफिक ये ये बंदा मेरी गाड़ी लेके गया था और ये चला रहा था उस टाइम पे, तो ये स्पेसिफाइड चालान प्लीज़ उसको सेंड किया जाए, नॉट मी. अगर आप ये करने से चूक जाते हैं तो ये सारा का सारा जितना भी ये पूरा बर्डन है केस का, ये आपको ही बेयर करना पड़ेगा, कोई और बेयर नहीं करेगा। तो आई होप आपको सारे के सारे पॉइंट जो मैंने इस वीडियो के अंदर आपके साथ डिस्कस करें, आपको बताएं, वो सारे के सारे आपको समझ आ चुके होंगे कि क्या-क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकती हैं अगर आप अपना चालान टाइमली नहीं भरेंगे। सो मैं आप सभी से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सबसे पहले तो आपकी जो car, two wheeler, four wheeler जो भी ड्राइव कर रहे हैं उसको अच्छे से रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो करके ही ड्राइव करें। वो एक बहुत ही अच्छा तरीका है कि आपका चालान आएगा ही नहीं कभी भी। बट उसके बाद भी अगर आ जाता है तो आपको उसको टाइमली भर देना ही एक समझदारी होगी। अगर आप उसको टाइमली नहीं भी भर पा रहे हैं तो जब वो वर्चुअल कोर्ट तक भी पहुंच जा रहा है तब भी आपको थोड़ा सा कंसेशन और मिल जाएगा आपके चालान के जो अमाउंट है, तब तो आपको डेफिनेटली उसको भर देना ही ज़रूरी है, आपके पास और कोई ऑप्शन नहीं है। सो आई होप आपको सारे के सारे ये डाउट जो भी थे आपके क्लियर हो चुके होंगे, जितने भी आपने क्वेश्चन पूछे थे। इसके बाद भी आपके कोई और डाउट है तो वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं and I will try my best कि मैं आपके क्वेश्चंस का वहां पे जाके रिप्लाई करूं। सो, आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही, मिलेंगे अब हम नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay safe, stay happy, bye bye.